दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Kamal's Foodlab में, जहां पर हम बनाते हैं हेल्दी, इजी और टेस्टी रेसिपीज़। आज हम देखेंगे गणेश चतुर्थी स्पेशल रेसिपीज़। आज गणेश चतुर्थी है तो आप सभी को मेरी तरफ से गणेश चतुर्थी की ढेरों शुभकामनाएं और बापा आप सभी को सुख, शांति और समृद्धि प्रदान करें। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एकदम फटाफट बन जाने वाले बहुत ही आसान और एकदम हेल्दी मोदक्स की रेसिपी जो आप इस गणपति में बना सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे रोज़ मोदक की रेसिपी जो बनाने में बिल्कुल ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और ये सिर्फ तीन चीज़ों से बन जाते हैं। रोज़ मोदक बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है 200 ग्राम पनीर जो इस तरह से पीसेस में मैंने कट कर लिए हैं। साथ में एक कप मिल्क पाउडर लिया है और यहाँ पर मैंने मैप्रो का Rose crush लिया है। आप कोई भी कंपनी का इस तरह का रोज़ सिरप ले सकते हैं। अब एक मिक्सर जार लेकर इसमें हम हमारे जो तीनों Ingredients हैं वो एक एक करके डाल देंगे। फ्रेंड्स, इस मोदक में हम कोई भी शुगर नहीं यूज़ करने वाले हैं। हमने जो Rose crush डाला है उसी से स्वीटनेस आ जाएगा और ये हम बाद में अगर हमें लगा तो और भी ऐड कर सकते हैं। ये मेरी एकदम स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार है। यहाँ पे मैंने और दो चम्मच Rose crush बाद में ऐड किया था। एक पैन को गरम रख देंगे और ये जो पूरा पेस्ट है उसे हम इसमें डाल देंगे। दोस्तों, ये जो मोदक है ये बहुत ही फटाफट बन जाते हैं और ये बहुत इजी भी है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ प्रिपरेशन भी नहीं करना है, चीज़ें भी ज़्यादा नहीं चाहिए। यहाँ पर मैं एक छोटी चम्मच घी ऐड कर रही हूँ ताकि रोस्ट करने में हमें आसानी हो, क्योंकि ये पनीर पिसने के बाद थोड़ा सा स्टिकी हो जाता है, इसलिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी ऐड किया है और धीमी आंच पर सेकेंगे। यहाँ पर मैं कुछ सूखी हुई गुलाब की पंखुड़ियाँ ऐड कर रही हूँ। ये optional है दोस्तों, आपके पास हो तो आप ऐड करें, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसे भी ये मोदक बहुत ही अच्छे लगते हैं और एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट में ही हमारा जो मिश्रण है वो एकदम अच्छा गाढ़ा हो चुका है और पैन को छोड़ रहा है। तो अब ये एकदम परफेक्टली रेडी है। इसे हम ज़्यादा नहीं कुक करेंगे वरना हमारे मोदक च्यूई हो जाएंगे। और अब इसे एक प्लेट में निकालेंगे। प्लेट में इस मिश्रण को निकालने के बाद हम इसे थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे ताकि ये जल्दी ठंडा हो जाए। एकदम ठंडे होने के बाद हम इसके मोदक बनाएंगे। अब हमारा ये जो मिश्रण है ये एकदम ठंडा हो चुका है। तो अब मैं थोड़ा सा घी वाला हाथ करके इसे फिर से हल्के हाथों से थोड़ा नीट कर लूँगी।
इस तरह से ये modak का मैंने एक mould ले लिया है और इसे ग्रीस कर लिया है। और आप इस तरह से भी इसे भर सकते हैं। पहले इसे प्रेस कर दें थोड़ा मिश्रण डालकर, ताकि जो इसकी पॉइंट है वो अच्छी बनेगी modak की। और फिर बाकी का मिश्रण डालकर अच्छी तरह से प्रेस करते हुए इसमें भर दें। अब इसे खोल कर देखते हैं। ये देखिए, एकदम बढ़िया modak बनकर तैयार है और नीचे से हम इसे निकालेंगे। हमेशा modak को नीचे से ही डीमोल्ड करें, ऊपर से अगर आप निकालने जाएंगे तो वो टूट जाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया modak बनकर तैयार है। हमने कोई कलर यूज़ नहीं किया है, ये रोज़ के क्रश से ही इतना प्यारा कलर आया है। दोस्तों, आप चाहें तो इस तरह से भी इसे स्टफ़ कर सकते हैं। दोनों हिस्सों में modak का मिश्रण डाल दें और फिर इस तरह से बंद करके नीचे से प्रेस कर दें ताकि ये अच्छी तरह से इसमें भर जाए। अच्छी तरह से दबा के मिश्रण को डालने से इसका जो शेप है वो बहुत बढ़िया आता है और जो एक्स्ट्रा निकलेगा साइड में उसे आप निकाल दें। ये देखिए, ये भी बढ़िया बनकर एकदम तैयार है। इसे भी हम नीचे से निकाल लेंगे। तो आप किसी भी तरह से बना सकते हैं, पीछे से स्टफ़ करके या इस तरह से दोनों हिस्सों में भरकर। दोस्तों, आप में से कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि हमारे पास तो modak का mould नहीं है तो हम इसे कैसे बनाएंगे। तो आप इस तरह से इसके गोल गोल लड्डू भी बना सकते हैं। और इसके बाद वाला जो modak है उसमें मैंने बिना mould के modak बनाने की टेक्निक भी बताई है। दोस्तों, इन modak को आप एक या दो दिन में भगवान को भोग धर के कंज्यूम कर लें, क्योंकि ये हमने पनीर से बनाए हैं और इन्हें आप फ्रिज में ही रखें। हमारे जो दूसरे modak हैं वो हैं sattu modak या chanamodak. यहाँ पर मैंने लिया है एक कप ये Roasted chana की दाल या दालिया जिसे बोलते हैं, और साथ में लिया है आधा कप बुरा शक्कर, वन थर्ड कप देसी घी, दो टेबलस्पून कटे हुए Dryfruits और इलायची का पाउडर। सबसे पहले ये जो चने हैं इन्हें हम मिक्सर में डालकर अच्छे से पीस लेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बाउल ले लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ हमारा जो पिसा हुआ चने का पाउडर है वो। फ्रेंड्स, जब हम बेसन के लड्डू बनाते हैं तो उसमें हमें बेसन बहुत देर तक सेकना पड़ता है, तो ये जो चने के लड्डू हैं ये उसका बहुत ही अच्छा सब्सटीट्यूट है, क्योंकि ये ऑलरेडी भुने हुए चने होते हैं, तो इसे आपको कुक करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैंने साथ में ही बुरा शक्कर और ये कटे हुए Dryfruits भी ऐड कर दिए हैं और इलायची का पाउडर भी। और अब थोड़ा-थोड़ा करके हम घी मिलाते जाएंगे और इस मिश्रण को मिक्स करते जाएंगे।
लड्डू बनने की कंसिस्टेंसी तक हम इसमें घी ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से बाइंड तो हो रहा है लेकिन शेप एकदम अच्छी तरह से होल्ड नहीं हो रहा है, तो अभी हम इसमें दो चम्मच और घी डालेंगे। यहाँ पर मेरा मिश्रण एकदम बढ़िया बाइंड हो गया है। अब इस तरह के modak के जो mould आते हैं इसमें भी आप इसे बना सकते हैं। एक मैं आपको इसमें बना के बता रही हूँ और इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि बिना mould के आप कैसे modak बना सकते हैं। इसमें भी अच्छी तरह से दबाकर हम फिल करेंगे और इसे खोलकर हम नीचे से modak को निकाल लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया modak बनकर तैयार हो गया है। और बिना mould के modak बनाने के लिए पहले आप इस तरह से गोला बना लें लड्डू की तरह, और फिर इस तरह से ऊपर से इसे पॉइंटेड कर लें। धीरे धीरे प्रेस करते करते इसे आप ऊपर की तरफ पॉइंटेड शेप दे दें। ये देखिए इस तरह से ये modak का शेप आ गया है इसमें। और अब हम क्या करेंगे, एक टूथपिक लेकर हम इसमें डिज़ाइन बना देंगे। इस तरह से आप प्रेस करते जाएं थोड़ी थोड़ी दूरी पर। ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर मैंने सारे modak बिना mould के बनाकर तैयार कर लिए हैं। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं ये। इसे हमने टूथपिक से ही बनाया है, तो आप इस तरह से भी modak बना सकते हैं। अब इसे थोड़ा सा हम डेकोरेट कर देंगे पिस्ता की कतरनों से। तो दोस्तों हमारे नो कुक और झटपट बनने वाले सत्तू के modak एकदम रेडी हैं। फ्रेंड्स, तीसरा modak जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो एक शुगर फ्री modak है और वो है anjeer modak. Anjeer modak बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 20 से 22 अंजीर को दो घंटे के लिए पानी में सोक करके ले लिया है। साथ में थ्री फोर्थ कप मैंने मिक्स Dryfruits लिए हैं, जिसमें काजू, बादाम, पिस्ता और अखरोट है। एक टेबलस्पून घी लिया है और दो टेबलस्पून गुलकंद लिया है। पहले हम मिक्सर में रोस्टेड Dryfruits को पीस लेंगे और अब इसी मिक्सर में हम सोक किए हुए अंजीर को भी पीस लेंगे। हमने इन्हें सोक करके रखा था इसलिए बड़ी आसानी से पिस जाएंगे। और अगर आप इसे भिगाना भूल गए हों तो आधे घंटे पहले आप इसे गर्म पानी में भिगोकर रख देंगे तो भी ये सॉफ्ट हो जाते हैं। ये देखिए अंजीर एकदम अच्छी तरह से पिस चुके हैं।
यहाँ पर मैंने एक पैन गरम रख दिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच घी और फिर इसी में हम डाल देंगे हमारा अंजीर का पेस्ट। यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है क्योंकि ऑलरेडी अंजीर सोक किए हुए थे, इसलिए आसानी से पिस गए हैं। अंजीर के साथ ही हम ऐड कर देंगे हमारे जो पाउडर किए हुए Dryfruits थे वो, और फिर दोनों को मिलाकर हम एक से दो मिनट के लिए सौते करेंगे। ये modak भी बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। और यहाँ पर हम ऐड करेंगे हमारा गुलकंद। यहाँ पर हम शुगर बिल्कुल ऐड नहीं करेंगे क्योंकि गुलकंद मीठा ही होता है, तो वो जो स्वीटनेस है वो प्रोवाइड करेगा और अंजीर में अपनी खुद की भी एक मिठास होती ही है ऑलरेडी। ये देखिए, ये हमारा मिक्स एकदम रेडी हो गया है। केवल दो से तीन मिनट मैंने इसे सौते किया है और ये एकदम इस तरह से साथ आ गया है और पैन को छोड़ रहा है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। मिश्रण को प्लेट में निकाल कर एकदम ठंडा हो जाने दें, उसके बाद ही हम इसके modak बनाएंगे। ये हमारा जो मिश्रण है ये ठंडा हो चुका है, तो फिर से हम इस तरह से modak के mould को थोड़ा सा ग्रीस करेंगे और फिर इसे हम इसमें भर देंगे। ये देखिए दोस्तों, कितने प्यारे अंजीर और गुलकंद के modak बनकर तैयार हैं। अंजीर का और गुलकंद का कॉम्बिनेशन बहुत ही सुपर्ब लगता है। आप भी ज़रूर ट्राई करें इस healthy modak को। फ्रेंड्स, इस modak को आप ड्राई फ्रूट स्टफ़ करके भी बना सकते हैं। तो उसके लिए हम इस तरह से नीचे थोड़ा सा मिश्रण डाल देंगे, थोड़ा सा वॉल्स की तरफ प्रेस करेंगे और जो बीच में हमने कैविटी बनाई है उसमें हम थोड़े से Dryfruits डाल देंगे। यहाँ पर मैं पिस्ता डाल रही हूँ और फिर वापस से मिश्रण इसके ऊपर भरकर दबा देंगे। तो इस तरह से आप स्टफ्ड modak, modak भी बना सकते हैं इसके। यहाँ पर हमारे modak बनकर रेडी हैं। इस पर हम थोड़ी सी गार्निशिंग करेंगे बारीक कटे हुए पिस्ता से। ये optional है दोस्तों, पर सुंदर लगता है ये। ये देखिए, हमारे शुगर फ्री अंजीर और गुलकंद के एकदम स्वादिष्ट से modak बनकर रेडी हैं। दोस्तों, इस गणपति फेस्टिवल में इन मोदक्स की रेसिपीज़ को आप ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल पे चूरमे के लड्डू और बाकी के और भी modak की रेसिपीज़ हैं, उन्हें भी ट्राई करें। इसी तरह की नई नई और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन ज़रूर दबा दें ताकि नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको।